हेलो फ्रेंज आप देख रहे हैं हमारा चानल ब्लू इंडिया आगे आने वाले समय में लेटिस इंफरमेशन को जानने के लिए हमारा चानल अभी सब्सक्राइब करें मैं आपके साथ मांसी अरोडा ब्लू इंडिया चानल में आपका स्वागत करती हूँ वो भारती क्रिकेटर जिसने तूटे पांफ पर बिजली के जटके सहकर आस्ट्रेलिया को मेल्बन में हराया साल 1981 इंडियन टीम आस्ट्रेलिया टूर पर थी इस टूर पर टीम का हाल बहुत अच्छा नहीं था पहले ही मैच को आस्टेलिया ने पारी में जीत लिया दूसरा मैच ड्रॉव और खत्म हुआ फिर बारी आई मेल्बन टेस्ट की ये टेस्ट बड़ा मशूर है कई वज़व से इसमें सबसे बड़ी वज़व तो ये कि सुनील गवासकर का वॉक आउट था खेर पहली पारी में 182 रन से पिछड़े भारत ने बहतरीन खेल दिखा कर ये टेस्ट जीत लिया था इस जीत के बाद गुडपा विश्वनाथन को मैन अफ दा मैच चुना गया उन्होंने पहली पारी में सेंचुरी मारी थी मैच के बाद कपिल की भी खुब तारीफ हुई कपिल देव ने दूसरी पारी में पांच विकेट लिये थे लेकिन इस मैच के दौरान सबसे बहादुरी के काम करने वाले बंदे को आज सक उसका ड्यू ही नहीं मिला आज हम इसी बंदे की बात करेंगे नाम डिलीब दोशी काम लेफ्ट आम स्पिनर तूटे पांच से खेले दोशी ने मेल्बन टेस्ट की पहली पारी में तीन और दूसरी पारी में दो विकेट लिये थे यानि आस्टेलिया के एक चौथाई विकेट दोशी के हिस्से आए लेकिन आपको शायद ही पता हो कि ये विकेट किस कीमत पर आए दोशी इस मैच में पांव के फ्रेक्चर के साथ खेले थे इस मैच के कई साल बाद दोशी ने एक इंटर्वियू में बताया मेरे पांव में चोट लगा था और वहाँ पर फ्रेक्चर था लेकिन मैंने कहा कि मैं खेलूंगा हर शाम मेरे पांव में लेक्ट्रॉड लगा कर जटके दिये जाते थे इन जटकों से काफी दर्द होता था लेकिन इससे सूजन कम रहती थी अगली सुबा मुझे अपने पैर बरफ से भरी बाल्टी में रखने पड़ते थे जिससे वो जूतों में फिट हो सके बहुत कम लोग इस बात को समझ पाए कि मैंने वो क्या किया और क्यूं किया मैं वो इसलिए किया क्योंकि मुझे भरोसा था कि हम जीतने वाले हैं और मुझे इसमें योगदान देना होगा ऐसे जिगरे वाले दिलीप रस्यकलाल दोशी भारत के लिए सरफ 4 साल ही खेल पाए दिलीप उन चंद प्लेयर्स में से एक हैं जो इंडियन डेब्यू से पहले ही इंटरनाशनल स्टार बन चुके थे वे किसी भी एरा में भारत के लिए 100 टेस्ट खेलने की काबलियत रखते थे लेकिन दरभाग गये रहा कि वे 70 के दशक में खेले जब भारत के पास एरापली प्रसन्ना, विशन सिंग बेदी, भगवत चंद शेखर और वेंकिट राधवन की चोकडी थी इनमें कोई पार आए तो खड़े मिले रजिंदर गोयल, रजिंदर हांस, पदमाकर शिवालकर और शिवलाल यादव सालों तक भारत से लेकर इंग्लेंड तक कई सोख विकेट लेने के बाद आखिरकार दिलीप को इंडिया के लिए खेलने का मौका मिला एथलीट की सरंचना से घोर, उलट शरीर, मोटे स्कौार वाला चश्मा दिलीप कहीं से भी समाज की बनाई एथलीट की परिभाशा में फिट ही नहीं होते थे लेकिन टीम में वे बहुत अच्छे फिट रहते थे, कम से कम तब तक जब तक उनकी गवासकर से ठन नहीं गई सौबर ने सरहा, दिलीप का इंडिया करियर भले ही सरफ 13 मैश तक ही चला हो, काउंटिंग में वे खूप खेले थे ऐसा एक बार वे नौटी घंशर के लिए खेल रहे थे, नौटी ने उनका खेल देखने के लिए वेस्ट इसके दिगज, गैरी सौबर को नियोता दिया सौबर काला चिश्मा पहन कर अपनी सिल्वर जैगवार के पास खड़े हैं, दिलीप को देखकर सौबर आये उनसे हाथ मिलाया और बोले बहुत अच्छे बेटे तुम बहतरीन हो, गवासकर से अपनी तना तनी के बारे में दिलीप ने एक इंटर्वियू में कहा था, सौनील कावासकर एक मास्टर बल्लेबाज थे, उनके जैसा बल्लेबाज बहत कम हुए हैं, लेकिन कई मौके पर हम नजरे नहीं मिलाते थे, वह मेरे कप्तान थे, एक बॉलर उतना ही अच्छा हो सकता है जितना अच्छा उसका कप्तान चाहे या उसे बना पाए, इंडिया के लिए खेले हुए दिलीब को इंडियन क्रिकेट की तमाम चीजों से दिक्कत थी, अपनी ऑटो बायोग्राफी स्पिन पंच में उन्होंने लिखा है, भारतीय टीम को बस एक चीज का जिनून है, पैसा, या बहत घिनोना है, और बीसे से आये तो सरकार के अंद चार प्रसार पूरी तरह से हद पार कर चुके थे, उन्होंने एक वंडे मैच से पहले के हालात का जिक्र करते हुए लिखा था, पूरी बातचीत, स्पॉंसर्शिप, प्राइज मनी, लोगो रॉयलिटी और मैच फीस के इडगिर्थ थी, क्रिकेट पर तो सबसे अंत में ब पचन से बुरे तरह गिरे हुए इंसान थे, दिलीप ने ऐसी तमाम घटनाओं का जिक्र कर, इंडिन क्रिकेट के सबसे बुरे चेहरे से परदा हटाया था, उन्होंने ऐसी घटना का जिक्र करते हुए लिखा, युवा पेसर रंधीर सिंग एक टूर मैच में बॉलिंग कर रहे थे, उनकी बॉलिंग पर सीनिर्स ने सिलिप में तीन कैच गिराए, वो लोग सिलिप में सिर्फ इसे खड़े होते थे जिससे आपस में बातचीत कर टाइम पास कर सके, लगातार कैच गिराने के बाद माफी मांगना तो दूर किसी ने इस तरफ नोटेस सक नहीं किया, 32 साल की उम्र में डेब्यू करने वाले दिलीप दोशी के नाम 33 टेस्ट मैचों में 114 टेस्ट विकेट हैं, 22 दिसंबर 1947 को पैदा हुए दिलीप दोशी इंडियन डेमोक्रेटिक क्रिकेट में सोराष्ट और बंगाल दोनों के लिए खिले थे, फर्स क्लास में उनके नाम 898 90 विकेट हैं, दिलीप 30 साल या इससे जादा की उम्र में डेब्यू करने के बावजूत 100 टेस्ट विकेट लेने वाले सिर्फ दूसरे बॉलर थे, क्लारस क्रिमेट ऐसा करने वाले पहले बॉलर थे, इस लिस्ट के बाद में सयद अजमल और रियान हैरिस भी जुडे, ऐसी तमाम रोचक इंफरमेशन को जानने के लिए हमारा चैनल ब्लू इंडिया सब्सक्राइब करना न भूले और अंत में इस वीडियो को प्लीज लाइक जरूर करें